मनोज कुमार सिंह यूपी के नए मुख्य सचिव होंगे। 1988 बैच के आईएएस अफसर है मनोज कुमार सिंह। मनोज कुमार सिंह को यूपी का मुख्य सचिव बनाया गया है। दुर्गा शंकर मिश्रा को चौथी बार नहीं मिला सेवा विस्तार। दुर्गा शंकर मिश्रा का कार्यकाल खत्म होने पर सीएम ने यह निर्णय लिया है। मनोज कुमार सिंह मुख्य सचिव और आईआईडीसी दोनों होंगे। मनोज सिंह के मुख्य सचिव बनने का आदेश जारी हुआ है। आज दोपहर बाद मुख्य सचिव पद का कार्यभार ग्रहण करेंगे मनोज सिंह। तो देखिए इस वक्त की यह बड़ी खबर सामने आ रही है। मनोज कुमार सिंह मुख्य सचिव और आईआईडी से दोनों होंगे और मनोज सिंह के मुख्य सचिव बनने का आदेश जारी हो गया है। और ज्यादा जानकारी के साथ स्टेट हेड वीरेंद्र सिंह जी हमारे साथ जुड़ गए। वीरेंद्र सिंह जी, बड़ी खबर सामने आ रही है।
देखिए, UTTAR PRADESH की ब्यूरोक्रेसी के लिए ये बहुत बड़ी खबर है कि आज UTTAR PRADESH में दुर्गा शंकर मिश्रा जो चीफ सेक्रेटरी थे उनका कार्यकाल समाप्त हो गया, उनका सेवा विस्तार, और मनोज कुमार सिंह को यूपी का नया मुख्य सचिव बनाया गया है। मनोज कुमार सिंह 1988 बैच के आईएएस अफसर हैं और इस समय वो यूपी में आईआईडीसी और कृषि उत्पादन आयुक्त के पद पर तैनात थे। मुख्यमंत्री ने उनको नया मुख्य सचिव नियुक्त कर दिया है और मनोज कुमार सिंह के मुख्य सचिव पद पर नियुक्ति के आदेश जारी हो गए हैं। वो दोपहर बाद आज मुख्य सचिव पद का कार्यभार ग्रहण करेंगे। और मनोज कुमार सिंह यूपी में एक तेज तर्रार आईएएस अफसर में उनकी गिनती होती है। वो रिजल्ट ओरिएंटेड अफसर माने जाते हैं और मुख्यमंत्री के भरोसे पर वो लगातार खरे उतरते रहे हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि मनोज कुमार सिंह के पास आईआईडीसी का भी चार्ज रहेगा, एपीसी का पद उनके पास से हट जाएगा और UTTAR PRADESH को नया एपीसी मिलेगा, कृषि उत्पादन आयुक्त कोई नया मिलेगा। लेकिन ये बहुत बड़ी खबर है कि फुल फ्लैज के रूप में मनोज कुमार सिंह UTTAR PRADESH के अस्थायी तौर पर चीफ सेक्रेटरी बनाए गए हैं। आज दोपहर वो अभी चार्ज ले लेंगे। तो यूपी की ब्यूरोक्रेसी में बहुत दिनों से इस बात का इंतजार हो रहा था कि दुर्गा शंकर मिश्रा पिछले 2.5 सालों से लगातार सेवा विस्तार पर थे, जिसकी वजह से बहुत सारे अधिकारी बिना चीफ सेक्रेटरी बने रिटायर हो रहे थे। मनोज कुमार सिंह का भविष्य भी इसी पे दांव पे लगा था। लेकिन चूंकि केंद्र सरकार ने इस बार दुर्गा शंकर मिश्रा को चौथी बार सेवा विस्तार नहीं दिया है, लिहाजा मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने कल ही शाम को मनोज कुमार सिंह की फाइल पर दस्तखत कर दिए थे और उनको यूपी का नया मुख्य सचिव नियुक्त कर दिया था। आज मनोज कुमार सिंह के मुख्य सचिव बनने के आदेश जारी हो गए हैं और वो दोपहर बाद एपीसी कार्यालय में ही मुख्य सचिव पद का कार्यभार ग्रहण करेंगे। वो कल चीफ सेक्रेटरी का चार्ज लेने के लिए लोक भवन आएंगे। तो ये बहुत बड़ी खबर है और उम्मीद ये की जा रही कि मनोज सिंह के नेतृत्व में UTTAR PRADESH में विकास की गति तेज होगी और ब्यूरोक्रेसी में एक कहा जाए कि एक ऐसा अफसर अब आएगा मुख्य सचिव की कुर्सी पर जो फास्ट डिसीजन करता है और बिना भेदभाव के काम करता है, और इसकी झलक आने वाले एक साल में, क्योंकि उनका अभी रिटायरमेंट अगले साल जुलाई में है, तो 13 महीना लगभग वो इस पद पर रहेंगे और यूपी के लिए मनोज कुमार सिंह के नेतृत्व में एक बड़ा काम होने की उम्मीद की जा रही है। जी।
जी, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और सहयोगी सिमाब हमारे साथ जुड़ गए हैं। सिमाब, देखें, मनोज कुमार सिंह यूपी के नए मुख्य सचिव होंगे।
जी बिल्कुल, मनोज कुमार सिंह एक ज़बरदस्त काम करने वाले अफसर हैं और मुख्यमंत्री के भरोसेमंद अफसरों में उनका शुमार किया जाता है। 1988 बैच के मनोज कुमार सिंह डिसीज़न लेने में काफ़ी तेज़ हैं और आज उनका जो है वो पदभार आज वो ग्रहण करेंगे। उनके लिए मुख्य सचिव पद का जो है वो आदेश जारी कर दिया गया है। और मनोज कुमार सिंह ऐसे अफसर हैं जो कि काम करने में काफ़ी तेज़ी लाते हैं। कोई भी काम हो वो काम में किसी तरह की हीला हवाली नहीं करते हैं, काफ़ी तेज़ी के साथ काम को अंजाम देते हैं। अब वो एपीसी जो का दफ्तर है विधानसभा में, आज वो वहां पर मुख्य सचिव का कार्यभार ग्रहण कर लेंगे और मुख्य सचिव के रूप में काम करना आज से शुरू कर देंगे। हालांकि चार्ज लेने के लिए वो कल जो है वो लोक भवन जाएंगे और दुर्गा शंकर मिश्रा से वो चार्ज लेंगे। 3 बार दुर्गा शंकर मिश्र को सेवा विस्तार मिला, UTTAR PRADESH सरकार ने उनको सेवा विस्तार दिया और अब मनोज कुमार सिंह को जो है वो मुख्य सचिव बनाया गया है। मनोज कुमार सिंह एक बेहतर अफसर हैं और आने वाले समय में बेहतर परिणाम देंगे। UTTAR PRADESH के जो विकास है उसमें गति देने का काम करेंगे, क्योंकि वो एक ज़बरदस्त तरीके से काम करने वाले अफसर हैं मुख्यमंत्री के, और तमाम जो भी काम सही है वो काम किसी भी सूरत में वो रुकता नहीं है। उनके पास अगर कोई फाइल पहुंची उसको होना ही होना है। और मनोज कुमार सिंह एक भरोसेमंद अफसर हैं, विकास को गति देते हैं। एपीसी का भी उनके पास चार्ज रहा है और उसके अलावा तमाम विभागों में वो अपर मुख्य सचिव के पद पे काम करते रहे हैं, चाहे वो पंचायती राज रहा हो और चाहे वो दूसरे विभाग रहे हों। तो अब वो मुख्य सचिव के तौर पर काम करेंगे और उम्मीद की जा रही है कि वो बेहतर परिणाम देने का भी काम इस वक्त वो अब करेंगे। कल वो चार्ज जब लेंगे जाकर तो उसके बाद एक बेहतर नतीजे UTTAR PRADESH में देखने को मिलेंगे और जो विकास की गति होगी वो काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ेगी।
जी बिल्कुल सिमाब, आप बने रहिएगा हमारे साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं। बता दें कि राजधानी में आज भी जमा।